हेलो फ्रेंड्स, आज की फिन निफ्टी की एक्सपायरी आपके कैसी थी थोड़ा सा मुझे कमेंट करके बताना, क्योंकि आप देखोगे भले मार्केट ओपन तो पॉजिटिव में हुआ था बट दिन भर में उतना ज़्यादा जोश मार्केट में नहीं था, बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन हो रहा था। और क्या ये कंफ्यूजन कल भी रहेगा ये डिस्कस करना बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या एक्सपायरी तक 20,000 जा सकता है ये भी हम डिस्कस करने वाले हैं। और आपके कौन से तीन स्टॉक्स आज मैं डिस्कस करने वाला हूं, तो Tata steel, TCS, Yes bank, ये तीन इंपॉर्टेंट स्टॉक्स मैं एंड में डिस्कस करने वाला हूं, तो एंड तक बने रहना। अगर आपको आज जैसे सुबह हमने क्या किया था, तो ये निफ्टी का जो सीई 19,700 का जो हमने एनालिसिस किया था, जो लगभग 156 का हाई किया, ये एनालिसिस कैसे किया, क्या किया, इसको जानना है तो डिस्क्रिप्शन में जो व्हाट्सएप कम्युनिटी की लिंक है उसे क्लिक करना और मुझे हमारे कम्युनिटी को ज्वाइन करना। बहुत इंपॉर्टेंट चीज़, आज मैं निफ्टी के चार्ट में एग्जाम्पल से दिख-, दिखाने वाला हूं कि क्या आज आपके बहुत सारे स्टॉप लॉस हिट हुए। तो अगर आपके स्टॉप लॉस बहुत सारे आज निफ्टी बैंक निफ्टी में हिट हुए हैं तो उसका प्रॉब्लम क्या है और उसका सॉल्यूशन क्या है और क्यों हम सॉल्यूशंस नहीं फॉलो करते हैं जबकि हमें पूरी चीज मालूम है कि क्या करना है, ये डिटेल में डिस्कस करूंगा। तो बहुत इंटरेस्टिंग आज का सेशन होने वाला है। सबसे पहले एक छोटा सा लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, बेल बटन को हिट, डिस्क्रिप्शन में जो व्हाट्सअप लिंक है अभी भी आपने हमारे फैमिली को नहीं ज्वाइन, ज्वाइन किया है तो झट से क्लिक करके ज्वाइन करना। आज अगर आप देखोगे तो वैसे तो मार्केट इतना कुछ खास नहीं था, बट आप देख सकते हो Infosys, Asian Paints, HCL Tech ये पॉजिटिव में क्लोज हुए। इसका मतलब क्या है, तो IT में ट्रैक्शन आ रहा है। And at the same time आप ये भी देख सकते हो कि एसबीआई आज पीयूएसबी बैंक्स जो कि कल बहुत अच्छा उन्होंने परफॉर्म किया था, आज दिन भर में परफॉर्म नहीं किया, इसलिए निफ्टी में आज दिन भर में कमजोरी थी। तो निफ्टी के एनालिसिस से आपको डिटेल में पता चलेगा कि आगे क्या होने वाला है। सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम एनालिसिस के तरफ जाएंगे। यहाँ पे मैं निफ्टी का आपको फटाफट एनालिसिस करके दिखाता हूँ। कौन से चार्ट में हम ये एनालिसिस करेंगे तो ये भी आइए देखते हैं। यहाँ पे मैं सबसे पहले निफ्टी का एनालिसिस डेली चार्ट में करूंगा। बहुत इंटरेस्टिंग फैक्ट है, यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान देना। अब आप देख सकते हो निफ्टी दिन भर में भले रेड में थी, ये आप बोलोगे सर निफ्टी तो रेड में क्लोज हो गई है, बट आप एक इंपॉर्टेंट पॉइंट को यहाँ पे भूल रहे हो। वो पॉइंट क्या है, आइए देखते हैं। निफ्टी भले आज रेड में क्लोज हुई है बट निफ्टी गैप अप हुई है। ओके, सो गैप अप हुई है और यहाँ पे आप देखोगे तो गैप फिलिंग तो हुआ बट गैप क्लोजिंग नहीं हुआ है। इसका मतलब क्या है, आप ये देख सकते हो राइट, अभी भी निफ्टी में वो गैप है, तो ये कहीं तो भी स्ट्रेंथ के बारे में दिखाता है। अब अगर आप देखोगे ना ये कैसे पॉसिबल है, तो लॉजिकली देखो आप, फॉर एग्जांपल निफ्टी यहाँ पे थी, ओके, निफ्टी ने एक जंप मारा दिन भर में तो गैप अप हो गई, बराबर गैप अप हो गई। उसके बाद में क्या हो गया, तो निफ्टी में सेल आउट आ गया। कहाँ तक आ गया, पिछले क्लोज के यहाँ तक आ गया। फिर क्या हो गया, निफ्टी ऊपर चली गई, ओके, और क्लोज हो गई। ओके, भले यहाँ पे आप देखोगे कि ये पॉइंट हाई है, ये पॉइंट क्लोज है, बट आप सॉरी यहाँ पे एक छोटी सी गड़बड़ हो गई है, ये क्लोज, ये वाला, ये वाला पॉइंट ये क्लोज का है, दिस पॉइंट ये हाई है और ये वाला पॉइंट जो मैं बता रहा हूँ ये क्लोज का है। बट आप क्या जान रहे हो यहाँ पे, तो ए, भले नीचे गिरी थी बट यहाँ से आप देखोगे तो बाइंग प्रेशर आ गया है। तो इसका मतलब क्या है, तो अभी भी चांसेस है कि निफ्टी में बुलिशनेस रह सकता है। ये थोड़ा सा जब मैं आपको 15 मिनट्स में दिखाऊंगा ना, आपको क्लियर कट आइडिया आ जाएगा निफ्टी में क्या हो रहा था और मैंने आपको क्या बताया। आइए फटाफट देखते हैं 15 मिनट्स में क्या, जैसे मैंने आपको एक्सप्लेन किया क्या वैसे ही हो रहा है कि नहीं हो रहा है और इसका लॉजिक क्या है। तो ये देखना, ये हो गया गैप अप, ओके, यहां से यहां गैप अप। अब यहां पे क्या हो गया, ये डबल टॉप है, डबल टॉप, ओके। इसका मतलब क्या है, तो पहले बार निफ्टी ऊपर चली गई, वापस नीचे कंसोलिडेट होके ऊपर जाने की कोशिश कर रही थी, बट यहाँ पे कोई तो सेलर्स बैठे थे जो पावरफुल थे। क्यों मैं ये सेलर्स को पावरफुल कह रहा हूं, क्योंकि आप देखो सेलिंग करके कितनी बड़ी कैंडल उन लोगों ने क्रिएट की, ओके। तो ये जा, ये लेवल याद रखना, लगभग 19,800 पे पावरफुल सेलर्स बैठे हुए हैं। ये कैसे समझा? तो डबल टॉप, डबल टॉप से सेल आउट होना बहुत ही स्ट्रॉन्ग इंडिकेशन माना जाता है। एंड उसके बाद क्या है, तो एक बड़ी कैंडल आ गई, तो ये लॉजिक हो गया जब मैं कहता हूं कि पावरफुल सेलर है। उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद अगर आप देखोगे तो निफ्टी लोअर साइड पे बायर्स बैठे हैं, यहां पे पावरफुल सेलर्स। क्यों ऐसे मैं कह रहा हूं? क्योंकि डबल टॉप और बड़ा कैंडल फॉर्म किया, बट यहां पे पावरफुल बायर्स बैठे हैं। क्यों मैं ऐसे कह रहा हूं? आप देखोगे एक बड़ी रेड कैंडल, ओके, एक छोटी सी ग्रीन कैंडल। अब आप मुझे बताओ, क्या यहां पे कुछ इस तरीके से कैंडल बननी चाहिए थी कि नहीं बननी चाहिए थी? यस या नो मुझे कहना, क्योंकि इट्स अ कंटिन्यूएशन, राइट। इतनी बड़ी कैंडल है तो उसके हिसाब से नीचे बननी चाहिए थी, बट ऐसे नहीं हुआ। आप शॉक हो जाओगे। क्या हो गया इसके बाद, यहीं पे निफ्टी ने फुल स्टॉप कर दिया, यहीं पे निफ्टी ने फुल स्टॉप कर दिया। अब निफ्टी क्या करने लगी, आगे जाके वेव फॉर्म में, वेव फॉर्म में किस तरीके से, यहां पे देखो वेव फॉर्म से Nifty higher high and higher low create कर रही है। अब बहुत इंपॉर्टेंट है क्या, तो यहां पे सबसे इंपॉर्टेंट क्या है कि ये लॉजिक को समझना, जब यहां पे, यहां पे, यहां पे, अब ये तीन सपोर्ट्स निफ्टी ने क्रिएट किए हैं, ओके। और कहां पे सेलर्स बैठे हैं, तो सेलर्स यहां पे बैठे हैं, ओके। अब बहुत ज्यादा चांसेस है कि कल मॉर्निंग को निफ्टी वापस 19,800 जाने की अटेम्प्ट कर सकता है। क्यों? क्योंकि बीच में अगर आप देखोगे ना तो सेलिंग इतनी पावरफुल नीचे नहीं हो रही है। इसका सबूत क्या है? तो इसका प्रूफ यही है कि जब भी सेलिंग होती है बायर्स आ जाता है, जब भी सेलिंग होती है बायर्स आ जाता है। ये सेलिंग पावरफुल कब हो सकती है? तो ये सेलिंग बस यही जोन पे पावरफुल हो सकती है। इसका मतलब क्या है? तो मॉर्निंग में हम ट्रेड कैसे ले सकते हैं, तो आइए देखते हैं। मैं आपको 15 मिनट्स में बताता हूं आपको क्या करना है। आपको लगभग लगभग ये वाला लो, ये लो याद रखना, लेट अस चेक ये लो कितने का है। लगभग लगभग मैं आपको कहूंगा 19705 का स्टॉप लॉस रखना है, 19705। आपको एंट्री कहां पे लेनी है, तो थोड़ी सी रिस्की एंट्री है, बट 19 ये वाला पॉइंट 19760 की आपकी एंट्री होगी, ओके। और टारगेट क्या रहेगा, तो आपके दो टारगेट रहेंगे। सबसे पहले वाला ये टारगेट और सबसे नेक्स्ट वाला सेकेंड टारगेट 19800 का। तो ये आपकी entry, stop loss definitely refine हो सकता है, बट क्योंकि ये पॉइंट है जहां पे हम स्टॉप लॉस रख रहे हैं इसके लिए बड़ा है। बट यहाँ पे देखो, भले मैं ये फर्स्ट सेकंड कह रहा हूं टारगेट, बट अगर आप देखोगे एक्चुअली पोटेंशियल बहुत ज्यादा है अगर निफ्टी ने इसको ब्रेकआउट किया। बट क्यों मैं आपको 19800 ही टारगेट बोल रहा हूं, क्योंकि यहां पे एक अच्छा खासा पुल बैक आके फिर ऊपर जाने के चांसेस है। अब आप बोलोगे सर इतना बड़ा स्टॉप लॉस, इतना बड़ा छोटा टारगेट, क्या मजा आ रहा है इसमें, बट हम कुछ कर नहीं सकते, राइट। आप लॉजिक देखो, हम कुछ कर नहीं सकते। हमारा कंसेप्ट क्या है, हम वेव फॉर्म से ऊपर जा रहे हैं। अब वेव का लो ये है तो हमें यही स्टॉप लॉस रखना पड़ेगा। हमें एक अच्छी खासी ग्रीन कैंडल पे एंट्री करनी पड़ेगी, जो कहाँ पे हमें मिलेगी, डेफिनेटली 19760 पे मिलेगी। अब हमें पहला टारगेट क्या रहेगा, तो पिछला हाई कितना है, तो 19775 ही है, कुछ कर नहीं सकते हैं। और यहाँ पे मुझे मालूम है कि सेलर्स बैठे हुए हैं, तो इसका मतलब क्या है, टारगेट वन ये है और टारगेट टू जो है वो लगभग मैं 19800 नहीं रखूंगा, मैं 19795 रखूंगा। अब भले आप देखोगे रिस्क रिवॉर्ड रेशियो बढ़िया नहीं है, कुछ कर नहीं सकते। फिर आपको क्या करना पड़ेगा कि वापस जब ऐसे पुल बैक हो रहा है, ओके, तब अगर आप कुछ नजदीक के लेवल्स पकड़ सको तो ही आप कर सकते हो। इस क्या होगा अगर आप ये स्टॉप लॉस नहीं फॉलो करेंगे, ओके। बहुत सारे लोगों ये भी बात करते रहेंगे कि चलो हमने ये स्टॉप लॉस फॉलो नहीं किया तो क्या हो सकता है, आपका बार बार स्टॉप लॉस हंटिंग होगा। इसका एग्जाम्पल अगर देख लो आप, जिन जिन लोगों ने यहां पे स्टॉप लॉस रखा रहेगा आज के दिन में, ओके, स्टॉप लॉस नीचे आ गया, मार्केट हिट हो गया, ओके। जिन जिन लोगों ने यहां पे एक छोटा सा स्टॉप लॉस रख के ऊपर का ट्रेड लेने को देखा रहेगा, वापस स्टॉप लॉस हिट हो गया, वापस मार्केट नीचे आ गया, तो आपका बार बार स्टॉप लॉस हिट होगा। बट जिन जिन लोगों ने जब मार्केट यहां पे था तो ये लेवल पे स्टॉप लॉस रखा, पूरे दिन में आपका स्टॉप लॉस नहीं हिट होता था। अगर आप यहां पे ट्रेड कर रहे हैं तो यहां पे अगर आपने स्टॉप लॉस हिट रखा रहता था, हिट नहीं होता था। और जैसे जैसे ऊपर जा रहा है आप देखोगे आप अपना trail stop loss price action के हिसाब से अगर रखोगे तो बहुत कम चांसेस है हिट होने के।
एट द सेम टाइम बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर यहाँ पे आप बड़ा स्टॉप लॉस रख रहे हो ये तो बहुत गलत है। क्यों? क्योंकि आप ये देखो, मैं कंसेप्ट जो बता रहा हूं, ओके, अब यहां पे आप क्या कर सकते हो, वापस ट्रेल स्टॉप लॉस कर सकते हो और कहां तक आप टारगेट रख सकते हो, 19,800 तक। अब यहां पे बहुत ज्यादा चांसेस है क्योंकि आप इन शॉर्ट देखो, मैं कैसे हमें पता चलता है कि मार्केट में वीकनेस है। अब ये गिरते वक्त तो इतने बड़े लाइन से गिर रहा है, ओके, बट ऊपर चढ़ते वक्त आप देखोगे तो कितने स्लोली चढ़ रहा है, ओके। अब स्लोप देखो आप, सीधा नीचे के डायरेक्शन में और बहुत कम समय में इतना ज़्यादा मूवमेंट किया, और इसके बाद में आप स्लोप देखो ऊपर का कितना वीक है, ओके। तो ऐसा अगर डाउन मार्केट में ऐसा अगर पैटर्न दिख रहा है तो मोस्टली क्या होता है कि यहाँ पे जहाँ पे सेलर्स बैठे रहते हैं वापस एक नीचे मुंह आता है। बट क्योंकि ये अप मार्केट है, अभी भी बुलिश है, राइट, तो बहुत ज़्यादा चांसेस है कि यहाँ पे कैसे हो सकता है कि ऐसे ऐसे ऐसे, फिर यहाँ पे क्या होगा, थोड़ा ऐसे ऐसे और ऐसे जा सकता है। तो अप मार्केट में ये चांसेस है कि ऊपर के डायरेक्शन में ब्रेकआउट हो जाए, बट डाउन मार्केट में मोस्ट ऑफ द टाइम अगर ऐसा पैटर्न बनता था तो मैं श्योर शॉट कहता था कि मार्केट नीचे के डायरेक्शन में जाने वाला है। अब ये सब चीज मैंने बताई, बट निफ्टी में करना क्या है सर, कल कैसे ट्रेड करना है? तो मैं आपको यही कहूंगा कि मॉर्निंग में ट्रेड अगर आप कर रहे हो तो मोर और लेस आपको सीई ही लेना पड़ेगा, आपको सीई ही लेना पड़ेगा। कहाँ तक लेना पड़ेगा, ज़्यादा बड़ा नहीं, हार्डली 20 या 30 पॉइंट का ही सीई लेना पड़ेगा। आपको पी कब लेना है? आपको पी तभी ही लेना है जब यहाँ पे आपको कुछ एक बड़ी कैंडल दिख रही है, ओके, कुछ इस तरीके से 19,800 के आसपास, और उसका टारगेट भी आप देखोगे ना, अगर ये लेवल के नीचे जा रही है, ये लेवल के नीचे जा रही है, तो डेफिनेटली मैं कहूंगा कि वाह, बहुत बड़ा मूवमेंट है और ये लगभग आपको 19,560 तक लेके जा सकता है। बट अगर छोटे छोटी कैंडल ही बन रही है, इस तरीके से नहीं बन रही है, तो जैसे मैंने कहा ये अप मार्केट है, थोड़ा सा कंसोलिडेट होगा और ऊपर जा सकता है। तो कल मुझे डेफिनेटली बताना ये पूरा का पूरा कंसेप्ट जो मैंने आपको बताया, क्या आपको पसंद आया, उससे हेल्प हुआ कि नहीं हुआ। अब हम बैंक निफ्टी में देखेंगे कि बैंक निफ्टी में किस तरीके से हम ट्रेड कर सकते हैं। आइए देखते हैं बैंक निफ्टी।
यहाँ पे अगर मैं आपको दिखाऊं तो ये बैंक निफ्टी का डेली चार्ट है और यहाँ पे आपको इमीडिएटली पता चलना चाहिए कि ये पॉइंट पे सेलर्स बैठे हुए हैं और क्योंकि ये सेलर्स बैठे हुए थे इसके लिए क्या हो गया, तो वापस यहाँ पे सेलिंग प्रेशर आ गया। अब आप एक चीज ध्यान देना, अगर बैंक निफ्टी अब के बाद ये लेवल के नीचे जाती है, ये लेवल, ये लेवल कितने की है आइए देखते हैं, 44,572, 44,572 के नीचे, 44,572 के नीचे अगर डेली में बैंक निफ्टी की क्लोजिंग होती है तो इसका मतलब क्या है, तो डबल टॉप हो गया है और बैंक निफ्टी अच्छी खासी ये लेवल तक 43 के आसपास आ सकती है। तो ऑलमोस्ट आप देखोगे आपको डेढ़ हजार लोअर साइड पे बैंक निफ्टी दिख सकती है। ये सिंपल डेली चार्ट का एनालिसिस है, कौन से बेसिस पे, तो यहाँ पे अगर डबल टॉप हुआ तो क्या होगा। अब क्या ऐसे ही होगा? ऐसे नहीं है, हम आवरली चार्ट में भी देखेंगे बैंक निफ्टी में कहाँ पे सपोर्ट एक तगड़ा मिल सकता है हमें। अब आप खुद यहाँ पे देख सकते हो, there is a bank Nifty is trying to take support, कौन से लेवल पे, 45,277 लेवल पे बैंक निफ्टी सपोर्ट लेने को देख रही है। इसका मतलब क्या है, तो कल अगर आपको कुछ इस तरीके से ग्रीन कैंडल दिख गई जिसके चांसेस ज्यादा है 45,600 के आसपास, तो आप क्या करोगे, क्योंकि ये आवरली चार्ट है तो आप अगले 400 पॉइंट के लिए बैंक निफ्टी को ऊपर के डायरेक्शन में 46 के के आसपास ट्रेड कर सकते हो। और यहाँ पे ही नहीं रुकेगी, बैंक निफ्टी और ऊपर जा सकती है। और आपका स्टॉप लॉस क्या है, 45,277। इसके नीचे अगर जा रहा है ना तो आप पी के बारे में सोच सकते हो। तो 45,277 ये आपका गुरु मंत्र होने वाला है कल के दिन में, याद रखना। एक्सपायरी तक 45,277 के नीचे बैंक निफ्टी नहीं जानी चाहिए। और जब भी एक इस तरीके से फुल बॉडी कैंडल अगर आपको दिख जाए तो आप क्या करोगे, 46 के तक अगले एक्सपायरी पे ट्रेड कर सकते हो, यही एक्सपायरी का मत लेना। बैंक निफ्टी अभी भी मैं कहूंगा कि चांसेस बहुत है कि ऊपर चले जाए।
भले कंफ्यूजन है क्योंकि this is confusion right, एक भी डायरेक्शन में यही नहीं हो रहा है और अभी भी देखोगे रेड कैंडल ज्यादा दिख रही है, बट जब ग्रीन कैंडल आ जाएगी कुछ इस तरीके से बड़ी आ जाएगी 46 के तक आप ट्रेड कर सकते हो। बैंक निफ्टी भी हमने देख लिया। अब हम क्या करेंगे, थोड़ा सा IT देखेंगे कि कल क्या IT में हमें कुछ ट्रैक्शन मिल सकता है। डेफिनेटली आप देखोगे ना कल IT market को ऊपर खींच सकती है। क्यों, कौन से बेसिस पे कह रहा हूं, आप खुद देखो यहाँ पे कि आवरली में अच्छी खासी ग्रीन कैंडल बन रही है और रेजिस्टेंस कहाँ पे है, तो ऑलमोस्ट आप देखोगे ना ये पॉइंट पे रेजिस्टेंस है, इसलिए यहाँ पे सेल आउट आया, but at the same time immediately क्या हो गया कि ग्रीन कैंडल आ गई। तो अगर आप कल ये लेवल के ऊपर IT जा रहा है तो निफ्टी को भी डेफिनेटली ये ऊपर खींच देगा। अब नेक्स्ट देखेंगे टीसीएस, तो क्या टीसीएस में कुछ बन रहा है कि नहीं बन रहा है, कैसे ट्रेड लें टीसीएस में। तो ये टीसीएस का डेली चार्ट है। देखो यही चीज मैं निफ्टी में कह रहा था, राइट, डाउन टक टक टक। अब नॉर्मली क्या होगा, अगर टीसीएस डाउन ट्रेंड में होता था ये स्ट्रेट अवे नीचे आता था, बट क्योंकि यहाँ पे टीसीएस बॉटम आउट हो चुका है तो आप देखोगे instead of going down TCS ने एक अच्छा खासा ऊपर का मुंह दिया। अब ये जिस तरीके से टीसीएस चल रहा है, मैं डेफिनेटली आपको कह सकता हूं कि thirty eight, three thousand eight hundred TCS में अगले एक हफ्ते में आने के चांसेस है। तो टीसीएस पे ध्यान देना। और यहां पे देखोगे ना फिलहाल एक मेजर रेजिस्टेंस को टीसीएस हैंडल कर रहा है 3603 के बाद, 3603 के बाद 3800 कब आएगा आपको पता भी नहीं चलेगा। टीसीएस में अलर्ट लगा के रखना। नेक्स्ट कौन सा इंपॉर्टेंट चीज है आइए देखते हैं, टाटा स्टील। अब टाटा स्टील में क्या हो रहा है, ये लगभग आप देखोगे थोड़ा सा वीकनेस है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे लगभग एक स्पिनिंग टॉप और रेड कैंडल। अब यहाँ पे आप इमीडिएटली कुछ बेनिफिट नहीं देख सकते, लगभग 114 के आसपास टाटा स्टील घूम के ऊपर जा सकता है और ये एक इंपॉर्टेंट लेवल है 121 का। तो टाटा स्टील यस फिलहाल ओवरऑल ऊपर ही जा रहा है, बट अगर आपको 2 या 3 दिन वेट करना पड़ेगा 114 तक जा सकता है, उसके बाद में 124 पे मेजर पुल बैक आ सकता है। नेक्स्ट कौन सा हम देखेंगे, तो नेक्स्ट हम देखेंगे येस बैंक। अब येस बैंक आप देखोगे ना ओवरऑल कुछ भी पावर नहीं है, आपने ये थोड़ा सा पावरफुल दिख रहा है बट ओवरऑल आप देख लेना कि जितना यहाँ पे बड़ी बड़ी ग्रीन कैंडल थी, यहाँ पे बड़ी बड़ी ग्रीन कैंडल थी, उस हिसाब से यहाँ पे इतना कुछ ज़्यादा पावर नहीं दिख रहा है। But still I will say कि येस बैंक फिलहाल सही टाइम नहीं है। 20 के ऊपर, ओके, लगभग लगभग 20 के ऊपर अगर आप येस बैंक लोगे तो आपको मैं कहूँगा 23, यानी कि लगभग लगभग 15% का रिटर्न्स आराम से मिल सकता है। बट ये पावरफुल नहीं है जब तक 20 के ऊपर नहीं जाता है। इनफैक्ट मैं कहूँगा चलो 20 नहीं, बट एटलीस्ट एटलीस्ट 19, ये वाला 19 के ऊपर जब जाएगा तब <coughs> 23 तक जा सकता है। तो होप आपको ये पूरा का पूरा एनालिसिस पसंद आया रहेगा। मुझे कमेंट करके बताना। Thanks a lot and see you tomorrow. और कल मैं जब एक्सपायरी का डिस्कशन करूंगा तो और मजा आने वाला है। तो चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल बटन को डेफिनेटली हिट करना।